नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार आपको अपेक्स study centre के यूट्यूब चैनल पे आप स्वागत करता हूँ। इस चैनल के माध्यम से हम लोग क्लास एट नाइन टेंथ के एजुकेशनल वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं, लॉन्च करते हैं, जो आपके पढ़ाई के लिए काफ़ी लाभप्रद होते हैं। हमें उम्मीद है पिछले वीडियो जो आप देखे होंगे वो आपके ज्ञान को काफ़ी बढ़ाया होगा। आगे भी हम लोग वीडियो बनाते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम लोग क्लास टेंथ के organic chemistry कार्बनिक रसायन का पहला वीडियो ये शूट कर रहे हैं। इसके बाद दूसरा, इस पार्ट का दूसरा वीडियो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उसका मिल जाएगा लिंक। तो पहले पार्ट में हम लोग कार्बन एवं उसके यौगिक के बारे में अध्ययन करते हैं। तो कार्बन एवं उसके यौगिक को अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा को, रसायन विज्ञान की शाखा को हम लोग जो है कार्बनिक रसायन कहते हैं, organic chemistry कहते हैं। इसमें हाइड्रोकार्बन्स का हम लोग अध्ययन करते हैं, मतलब कार्बन से बने हुए यौगिकों का अध्ययन करते हैं। अब प्रकृति में कार्बन किस रूप में जो हम लोग देखते हैं, तो कार्बन क्या है, एक अधातु है। अधातु क्यों? क्योंकि धातु अधातु की कैटेगरी में बताया गया था कि कार्बन का संकेत है सी, इसका जो है परमाणु संख्या कितना है छः, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो दो एवं चार, बाह्यतम कक्षा में संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना है चार, और संयोजी इलेक्ट्रॉन चार है तो इसलिए क्या है, कार्बन एक अधातु है। संकेत क्या होता है सी। कार्बन भूपर्पटी में खनिजों के रूप में जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत पाया जाता है, जबकि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू के रूप में यह जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत उपस्थित है। सभी सजीव, पौधे हो चाहे जंतु हो, उनके शरीर में कार्बनिक यौगिक पाए जाते हैं। कार्बनिक यौगिकों से ही शरीर बनता है। मतलब हमारे शरीर में जैसे प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट जो हम लोग भोजन में लेते हैं, ये सब जो है कार्बनिक यौगिक है। और हमारे जितने भी सजीव हो, मनुष्य हो, उनके शरीरों की संरचना में कार्बनिक यौगिकों की अहम भूमिका होती है। कार्बन की परमाणु संख्या छः, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो चार, बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन, इसलिए संयोजकता भी कितनी हुई, चार हुई, टेट्रावैलेंट्स होता है। कार्बनिक यौगिक कहते किसे है, तो हाइड्रोकार्बन एवं उसके व्युत्पन्न को कार्बनिक यौगिक कहते हैं। हाइड्रोकार्बन मतलब हाइड्रोकार्बन का मतलब हुआ hydrogen plus carbon, hydrogen प्लस कार्बन, मतलब सी एच फोर मीथेन है, तो सी एच फोर मीथेन है तो इसलिए इसको क्या कहेंगे? कार्बनिक यौगिक कहेंगे। क्यों कहेंगे? क्योंकि इसमें कार्बन एवं हाइड्रोजन दोनों उपस्थित है और उनके बीच में बंधन बनने से यह एक यौगिक का निर्माण हुआ है, इसलिए सी एच फोर को कार्बनिक यौगिकों के श्रेणी में रखा जाएगा। अगर सी ओ टू लिखा जाए तो इसे कार्बनिक यौगिक कहेंगे कि नहीं कहेंगे? तो सी ओ टू एक कार्बनिक यौगिक नहीं है। कार्बन होते हुए भी ये हाइड्रोकार्बन, कार्बनिक यौगिकों के लिए मुख्य शब्द क्या होना चाहिए? हाइड्रोकार्बन, कार्बन एवं हाइड्रोजन के बीच बना हुआ यौगिक। जबकि ये कार्बन है लेकिन हाइड्रोजन नहीं है, हाइड्रोजन के जगह पर क्या है? ऑक्सीजन है, इसलिए सी ओ टू कार्बनिक यौगिक नहीं है, जबकि मीथेन एक कार्बनिक यौगिक है। उसके बाद क्या कह रहा है कि हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न, व्युत्पन्न जैसे सी एच फोर है, सी एच फोर में से हाइड्रोजन को विस्थापित करते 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 एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, सब चारों हाइड्रोजन को विस्थापित कर दिए, तो सी सी एल फोर हाइड्रोजन का जगह किसने ले लिया? तो क्लोरीन ने ले लिया। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड, टेट्रा क्यों? क्योंकि चार क्लोरीन है तो टेट्रा लगाएंगे। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड क्या कार्बनिक यौगिक है कि नहीं है? तो इस तरह से अगर देखें, कार्बन है लेकिन हाइड्रोजन नहीं दिख रहा है, तो आप कहेंगे कि ये कार्बनिक यौगिक नहीं है। लेकिन कार्बन टेट्राक्लोराइड एक कार्बनिक यौगिक है। क्यों कार्बनिक यौगिक है? क्योंकि यह मीथेन का व्युत्पन्न है, मीथेन से ही बाद में उत्पन्न हुआ है, इसलिए कार्बन टेट्राक्लोराइड कार्बनिक यौगिक के श्रेणी में आएगा। कार्बन डाइऑक्साइड ये किसी भी हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न नहीं है। C A C O three calcium carbonate, तो कैल्शियम कार्बोनेट किसी भी इसमें हाइड्रोजन नहीं दिख रहा है या किसी हाइड्रोकार्बन का ये व्युत्पन्न नहीं है, इसलिए कैल्शियम कार्बोनेट को हम कार्बनिक यौगिक के श्रेणी में नहीं रखते हैं। तो कार्बनिक यौगिक किसको कहेंगे? तो कार्बनिक यौगिक का मुख्य ये परिभाषा आप याद रखिए कि हाइड्रोकार्बन, जहाँ कार्बन एवं हाइड्रोजन से बना हुआ यौगिक हो या इसके व्युत्पन्न हो, उसी को केवल कार्बनिक यौगिक कहते हैं। इसमें बीच में हो सकता है सल्फर जुड़ जाए, ऑक्सीजन जुड़ जाए, जैसे, अ, सी डबल ओ एच तो इसमें हाइड्रोजन है, तो ये हाइड्रोजन है तो हाइड्रोकार्बन है, ऑक्सीजन भी बीच में आया है तो ये हाइड्रोकार्बन साथ में ऑक्सीजन है, सल्फर भी जुड़ सकता है। तो ये मेथेनोइक एसिड एक तरह से क्या है, कार्बनिक यौगिक के श्रेणी में रखा जाएगा। अब कार्बनिक यौगिकों का हमारे दैनिक जीवन में बहुत सारा उपयोग है। हम लोग कार्बनिक यौगिक अलग चैप्टर पढ़ रहे हैं, आगे जाएंगे तो हम organic chemistry का एक अलग भाग पढ़ते हैं, केमिस्ट्री का एक शाखा बन जाती है। सभी 118 तत्वों में सभी तत्व एक तरफ, जबकि कार्बन एक तरफ, फिर भी सभी पे भारी पड़ता है। इसके यौगिक बहुत ज़्यादा है। अभी ढाई करोड़ के करीब में कार्बनिक यौगिकों की संख्या है और दिन प्रतिदिन नए कार्बनिक यौगिकों की खोज होती जा रही है। औषधि के रूप में एस्प्रिन, डिस्प्रिन, चाहे क्विनोन, सल्फा ड्रग्स, पेनिसिलिन, जितने भी कीटनाशक, रोगाणुनाशक औषधि होते हैं, मुख्यतः क्या होता है, कार्बनिक यौगिक होते हैं। कपड़ा, सूती जो कॉटन पहनते हैं, ऊनी, रेशम, नाइलॉन, टेरिलीन, ये सब में कार्बनिक यौगिक ही होते हैं। भोजन, अनाज जो भी खाते हैं, सब्जी खाते हैं, वासा लेते हैं, दूध लेते हैं, शर्करा, चीनी लेते हैं, ये सब कार्बनिक यौगिक है। उद्योग जगत में प्रसाधन के कॉस्मेटिक जितने भी सामान हैं, जो भी हम लोग चेहरे पर लगाते हैं, कागज़ है, साबुन है, रबर है, प्लास्टिक है, पॉलीथीन है, ये सब दैनिक जीवन में टूथब्रश बनता है, ये सब कार्बनिक यौगिक है। विस्फोटक भी कुछ कार्बनिक यौगिक होते हैं, जैसे डायनामाइट एक बहुत बड़ा विस्फोटक है। इससे जो है, अ, पहाड़ी इलाकों में जो है विस्फोट करके हम लोग पत्थर जो है माइनिंग का काम करते हैं। T N T trinitrotoluene, T N B trinitrobenzene, petrol ईंधन जो है, कोयला ईंधन है, ये सब जो है एक कार्बनिक यौगिक का उदाहरण है। तो हमारे दैनिक जीवन में कई रूप में औषधि हो, भोजन हो, कपड़ा हो, दवा हो, विस्फोटक हो, या दैनिक जीवन में डेली रोज़मर्रा का सुबह से शाम तक हम लोग जो है टूथ ब्रश करते हैं, पेस्ट लेते हैं, साबुन लगाते हैं, सब कार्बनिक यौगिक है। इन कार्बनिक यौगिक को विशेष रूप से पढ़ना अति आवश्यक है। तो कार्बन के बने हुए यौगिक हाइड्रोकार्बन एवं उसके यौगिकों को पढ़ने से पहले हमें एक कार्बन के बारे में पढ़ना है, कार्बन के अपरूप, जिसे एलोट्रॉप्स कहते हैं। तो अपरूप, कार्बन के कई रूप, कार्बन ही होगा लेकिन कई रूपों में पाया जाएगा। तो उसे कहेंगे अपरूप। ऐसे कार्बन के अपरूप होते हैं, सल्फर के भी अपरूप होते हैं, कुछ तत्वों के अपरूप होते हैं, लेकिन कार्बन के जो अपरूप है वो मुख्य रूप से हम लोग उसका उपयोग करते हैं। कार्बन कई शुद्ध क्रिस्टल के रूप में पाया जाता है जिन्हें अपरूप कहते हैं। इनके रासायनिक गुण एक होंगे क्योंकि ये सभी किसके हैं, कार्बन के बने हैं। तो कार्बन परमाणु बना है तो उसका रासायनिक गुण एक ही होगा, लेकिन भौतिक गुण क्या होगा, अलग-अलग होगा। जैसे कार्बन के अपरूप क्या है, हीरा है, ग्रेफाइट है, बकमिंस्टर फुलेरिन है, तीन मुख्य अपरूप है कार्बन के। हीरा जिसे डायमंड कहते हैं, तो इसमें एक कार्बन अन्य चार कार्बन परमाणुओं से जुड़ा होता है, जबकि ग्रेफाइट स्तरीय होता है, ये हेक्सागोनल और चतुष्कोणीय होता है, जबकि ये भी हेक्सागोनल लेकिन त्रि दो द्विस्तरीय होता है। एक स्तर यहाँ पर है, एक स्तर यहाँ पर है। इनके बीच में बहुत ही कमज़ोर वांडरवाल्स फोर्स होता है, जिसके चलते ये एक दूसरे पर स्लिप कर जाते हैं, टूट जाते हैं। ग्रेफाइट होता है जो पेंसिल से हम लोग कागज़ पे मार्क छोड़ते हैं, तो ये इनकी संरचना अलग है। इसमें ग्रेफाइट में एक कार्बन बीच में ही अगर देखा जाए तो एक दो तीन ही परमाणु से जुड़ा है। तो ग्रेफाइट में एक कार्बन कितने अन्य कार्बन से जुटा होता है, तो तीन कार्बन से जुटा होता है। जबकि डायमंड में, हीरा में एक कार्बन कितने कार्बन से जुड़ा होता है, तो चार कार्बन से जुड़ा होता है। तो इसके पास अंतिम कक्षा में, कार्बन के अंतिम कक्षा में चार ही इलेक्ट्रॉन थे और चारों इलेक्ट्रॉन चार कार्बन से क्या हो गए, बंध गए। तो इसके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। जबकि इसके पास भी अंतिम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन थे, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन तो बंधन में चले गए, जबकि एक इलेक्ट्रॉन क्या रह गया, शेष रह गया। और ग्रेफाइट के पास एक, सभी कार्बन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन शेष रहते हैं। और ये जो शेष इलेक्ट्रॉन है जो बंधन में भाग नहीं लिया है, यही क्या करता है, ग्रेफाइट को विद्युत को आज सुचालक बनाता है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन फ्री है और ये विद्युत धारा को प्रवाहित में सहायक होता है। जबकि डायमंड के पास कोई इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है, सभी बंधन में जुड़े हुए हैं, इसलिए डायमंड जो है विद्युत धारा का सुचालक नहीं होता है, क्या होता है, कुचालक होता है, इससे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। बकमिस्टर फुलेरिन कार्बन 60, कार्बन 60 इसको कहते हैं, क्योंकि इसके एक अणु के निर्माण में कार्बन के कितने परमाणु भाग लिए हैं, 60 परमाणु भाग लिए हैं, तो ये बकमिस्टर फुलेरिन कहलाता है। इसका नाम जियोडेसिक डिजाइन के अनुसार जो बकमिस्टर एक डिजाइनर थे, अमेरिकन डिजाइनर थे, उन्हीं के नाम पर इसका नाम पड़ा है बकमिस्टर फुलेरिन। इसे बक्की बॉल भी कहते हैं क्योंकि इसका आकार जो परमाणु जुड़े हैं साठ, वो सभी परमाणु एक विशेष आकार फुटबॉल जैसा बनाते हैं, इसलिए इसे बक्की बॉल के नाम से भी जाना जाता है। तो अब हम लोग कार्बन के अपरूप हीरा एवं ग्रेफाइट के भौतिक गुणों में अगर अंतर देखें, ये मुख्य इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में पूछा हुआ है बिहार बोर्ड के एग्जाम में। तो इसमें भौतिक गुणों में अंतर देखेंगे तो प्रकाश का अगर देखें तो हीरा क्या होता है, पारदर्शी होता है, एकदम कांच जैसा होता है। ग्रेफाइट क्या होता है, अपारदर्शी होता है, जो पेंसिल में होता है या बैटरी में देखे होंगे बीच में मोटा सा रड होता है इलेक्ट्रोड, वो भी ग्रेफाइट का बना हुआ होता है, अपारदर्शी होता है। कठोरता, तो हीरा बोलते हैं कि सबसे कठोर तत्व एक तरह से जो है क्या है, पदार्थ है, कार्बन इसका मुख्य तत्व है। जबकि ग्रेफाइट क्या है, मुलायम, ये कार्बन का ही बना हुआ है लेकिन मुलायम अपरूप है ग्रेफाइट, और यह कागज़ पर स्लिपरी होकर निशान छोड़ता है, बहुत जल्दी टूट जाता है। बंधन, तो बंधन हम लोग देखें इसमें कार्बन कितने, तो अन्य चार कार्बन से जुड़ा होता है, जबकि इसमें एक कार्बन अन्य कितने से जुड़ा होता है, तो तीन से ही जुड़ा होता है, और एक इसके पास क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। और इसी फ्री इलेक्ट्रॉन के चलते क्या होता है, ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है, जबकि डायमंड हीरा जो है विद्युत का कुचालक होता है। घनत्व हीरा का अधिक होता है, ग्रेफाइट का घनत्व क्या होता है, कम होता है। उपयोग, तो हीरा का उपयोग हम लोग क्या करते हैं, जिसे हीरे का अंगूठी पहनते हैं, कई लोग नेकलेस बनाते हैं, तो आभूषण में ग्लास काटने के कटर के अगले भाग में हीरा ब्लैक डायमंड जो है जड़ दिया जाता है, जिसके चलते इतना कठोर है कि वो क्या करता है, ग्लास को काट देता है। या कई धातु के कटर के आगे भी हीरा जो है जड़ दिया जाता है, जो कि धातु को या ग्लास को काटने में सहायक होता है। ग्रेफाइट का उपयोग है स्नेहक, शुष्क स्नेहक, ड्राई लुब्रिकेंट। ये इसका क्वथनांक बहुत ऊंच होता है, गलनांक, तो ये जल्दी पिघलता नहीं है, वाष्पित नहीं होता है। तो हैवी मशीन में लुब्रिकेंट के रूप में ग्रेफाइट का पाउडर जो एकदम चिकना हो जाए उस स्नेहक के रूप में उपयोग करते हैं। बैटरी में इलेक्ट्रोड के रूप में जो ड्राई सेल है, शुष्क सेल है, पेंसिल के रूप में हम ग्रेफाइट का उपयोग करते हैं।
अब कार्बन जो यौगिक बनाता है, तो इससे पहले हम लोग धातु अधातु अध्याय में पढ़े थे कि यौगिक बनने के प्रक्रम में दो प्रक्रिया होती है। एक होते हैं सहसंयोजी यौगिक और एक होते हैं विद्युत संयोजी यौगिक। तो सहसंयोजी यौगिक क्या करते हैं, तो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से वो क्या बनते हैं, बंधन बनाते हैं। जबकि वैद्युत संयोजक क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण करते हैं, धातु इलेक्ट्रॉन देते हैं और धातु इलेक्ट्रॉन लेते हैं। तो एक आयन बनता है धन आयन, धातु धनायन बनाते हैं और अधातु ऋणायन बनाते हैं। तो उससे जो है दो आयन बन जाते हैं प्लस माइनस, तो उसे वैद्युत संयोजी यौगिक या आयनिक यौगिक भी कहा जाता है। तो कार्बन किस प्रकार का यौगिक बनाएगा, तो कार्बन हमेशा साझेदारी करता है, क्योंकि ये अगर कार्बन के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है, और इसको अस्थाई होने के लिए आठ ऑक्टेट कंप्लीट करना पड़ेगा। आठ के लिए इसको तो या तो चार इलेक्ट्रॉन और चाहिए, और चार इलेक्ट्रॉन जब लेगा तो क्या हो जाएगा, ये ऋणायन बना लेगा। चार इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जो है ऋण आवेशित होते हैं, तो चार इलेक्ट्रॉन लेने के बाद कार्बन क्या बन जाएगा, सी फोर माइनस बन जाएगा। और या नहीं तो ये चारों इलेक्ट्रॉन को ये हटा देगा, तो जब हटा देगा तो इसके बाह्यतम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे हीलियम के जैसा, लेकिन वैसे स्थिति में हटाएगा तो क्या होगा, ये धनायन बन जाएगा। तो या तो ऋणायन बनाएगा चार इलेक्ट्रॉन लेकर तब अष्टक पूरा करेगा, या नहीं तो चार इलेक्ट्रॉन हटाकर ड्यूएट पूरा करेगा, हीलियम जैसा बनने की कोशिश करेगा, तब ये अस्थाई होगा। और दोनों ही आयन, चाहे इसके कटायन हो चाहे एनायन हो, दोनों स्थिति में यह अस्थाई होता है, अस्थाई होता है। और जबकि इस स्थिति बनती है किसके लिए, अस्थाई होने के लिए। तो जब अस्थाई होता ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन देने से या इलेक्ट्रॉन लेने से ये अस्थाई नहीं हो पाता है, इसलिए कार्बन क्या करता है, साझेदारी करता है। चार इलेक्ट्रॉनों का साझेदारी कर लेगा, किसी से एक का, दो का, तीन का भी साझेदारी करता है। तो वैसी स्थिति में अपना अष्टक पूरा करके और साझेदारी जब किया तो किस तरह का यौगिक बनाएगा, तो सहसंयोजी यौगिक बनाएगा। कार्बन किस तरह का यौगिक बनाता है, तो सहसंयोजी, सहसंयोजी यौगिक अर्थात कोवैलेंट। कोवैलेंट का हम पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से ये यौगिक बनते हैं। और ये क्या होते हैं, जल में ज़्यादातर अविलेय होते हैं, जबकि कार्बनिक यौगिकों में सॉल्वेंट में विलेय होते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं। तो कार्बन कहीं भी रहेगा, CO2 तो ये क्या होगा, सहसंयोजी, या सी एच फोर सहसंयोजी, सी सी एल फोर सहसंयोजी। सहसंयोजी के लिए आपको पिछले क्लास में बताया था कि दोनों अधातु हो, कार्बन ऑक्सीजन अधातु है, कार्बन हाइड्रोजन अधातु है, कार्बन क्लोरीन अधातु है, तो अधातु अधातु जहाँ पाए जाएंगे उसको सीधा बोलना है सहसंयोजी यौगिक। अगर एक धातु और एक अधातु हो तो वो क्या होते हैं, आयनिक यौगिक या वैद्युत संयोजी यौगिक। और दिमाग में एक यहाँ और बात रखना है कि कार्बन कहीं भी बनाएगा तो सहसंयोजी यौगिक ही बनाएगा, कभी भी आयनिक यौगिक का निर्माण नहीं करता है। अब कार्बन की प्रकृति, कार्बन अन्य तत्वों से अलग कैसे है, तो कार्बन की सबसे विशेष गुण जो है श्रृंखलन गुण है, जिसे कैटेनेशन भी कहते हैं। कैटेनेशन या श्रृंखलन गुण, तो श्रृंखलन आप हिंदी में आराम से समझ सकते हैं। श्रृंखला का मतलब क्या हुआ कि कार्बन, एक और कार्बन, उसके साथ एक और कार्बन, आगे और कार्बन, इस तरह से श्रृंखला एक लंबी चेन का निर्माण करता है और यह कार्बन का विशिष्ट गुण है। इस तरह के ये कार्बन दो, तीन, चार, पचास, साठ, सौ तक जुड़ सकते हैं। ऐसा किसी अन्य तत्वों में गुण नहीं पाया जाता है। कुछ जो होते हैं जैसे ऑक्सीजन का ओ थ्री ओजोन होता है, सल्फर का एसिड होता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं हो पाते हैं। जबकि कार्बन का कैटेनेशन या श्रृंखलन गुण विशिष्ट होता है और कार्बन के कई परमाणु आपस में मिलकर लंबी श्रृंखला का निर्माण करते हैं और इसी गुण को क्या कहते हैं, श्रृंखलन गुण कहते हैं। ये ब्लैक में आपको दिख रहा होगा सब क्या है, कार्बन है। ये व्हाइट वाले जो है ये हाइड्रोजन है। ये कार्बन दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इस तरह से आठ कार्बन जो है आपस में जुड़कर लंबी श्रृंखला बना रहा है। तो कार्बन में यह गुण पाया जाता है जिसके परमाणु आपस में जुड़कर लंबी श्रृंखला का निर्माण करते हैं। ये एक विशिष्ट गुण है। इसी के चलते अगर एक कार्बन का है तो अलग यौगिक, दो कार्बन का है तो अलग, तीन का है तो अलग, तो इस तरह से कार्बनिक यौगिकों की संख्या तो ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। किसके कारण? श्रृंखलन गुण के कारण। दूसरा, चतुर्संयोजकता। कार्बन की संयोजकता क्या होती है? चार होती है, क्योंकि बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन कितना है? चार। तो इसको कितने इलेक्ट्रॉनों की जरूरत है? चार इलेक्ट्रॉनों की। तो इसकी संयोजकता कितनी होगी? चार होगी। अब चार इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है और इसको आठ करना है, तो इसके लिए साझेदारी करता है। कभी भी इलेक्ट्रॉन का त्याग या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कार्बन नहीं करता है, हमेशा क्या करता है? साझेदारी करता है। तो साझेदारी जब करेगा, जैसे हाइड्रोजन के साथ एक एक हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन है, चारों के साथ साझेदारी किया तो कार्बन का अपना चार और एक एक हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजनों के मिलके चार इलेक्ट्रॉन आए तो कितने हो गए? आठ। तो इसका अष्टक पूरा हो गया। इस तरह से कार्बन हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड एक एक बॉन्ड बना लिया। तो अब ये चतुर्संयोजकता के चलते भी कार्बनिक यौगिकों की संख्या बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन को हटाकर हम यहाँ क्लोरीन डाल देंगे, अलग यौगिक हो गया। एक और क्लोरीन डाल दिए, ये अलग हो गया। एक और क्लोरीन डाल दिए, ये अलग हो गया। मतलब कार्बन एक, हाइड्रोजन एक और तीन क्लोरीन। मतलब इसका सूत्र लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? C H C L three, और ये हो जाएगा क्लोरोफॉर्म, जो सूंघ कर बेहोश होता है। देखे होंगे कि रुमाल में लोग जो है नाक पर फेंक देते हैं, उसके गंध से सूंघ कर लोग बेहोश होते हैं, तो क्लोरोफॉर्म। तो इस तरह से अलग-अलग परमाणु से अलग-अलग तत्वों से जुड़कर कार्बन जो है भिन्न-भिन्न यौगिकों का निर्माण करता है। इससे भी इसकी संख्या कार्बनिक यौगिकों की बढ़ जाती है। उसके बाद एक और इसका गुण है कि कार्बन आपस में जब कैटेनेशन होता है, दो कार्बन आपस में जुड़ रहे हैं तो यहाँ एकल बंधन से जुड़े, क्योंकि single bond, double bond, triple bond, ये सारे बॉन्ड के बारे में हम लोग पिछले कक्षा में धातु और धातु में पढ़ चुके हैं। अगर नहीं देखे उस वीडियो को तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, उसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब ये कार्बन यहाँ सिंगल बॉन्ड से जुटा है, हो सकता है कि कार, दो कार्बन आपस में डबल बॉन्ड से जुड़ जाए या फिर ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ जाए। कोई कहते हैं कि चार बॉन्ड से जुड़ जाए, टेट्राड बन जाए कि चार बॉन्ड हो जाए, तो ऐसा नहीं होता है। कार्बन आपस में चार इलेक्ट्रॉनों के आपस में ही साझेदारी करके नहीं रहता है। तो कितने तरह का सिंगल, डबल, ट्रिपल बना सकता है, मतलब एकल, द्विक या त्रि आबंध से जुड़ सकता है। अब इस बंधन से हाइड्रोकार्बन की कैटेगरी बनती है। हाइड्रोकार्बन मतलब कार्बनिक यौगिकों की कैटेगरी बनती है। कार्बनिक यौगिकों की कैटेगरी क्या बनती है? तो कार्बनिक यौगिकों की कैटेगरी इसमें एक होता है संतृप्त हाइड्रोकार्बन, दूसरा होता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन का अर्थ होता है कि कार्बन आपस में सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हो। कार्बन किससे जुड़ा हो? एकल बंधन से जुड़ा हो। कार्बन के कार्बन के बीच में हमेशा एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई हो। जितने भी एक और कार्बन है सिंगल, एक और सिंगल, इस तरह के सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हो तो उसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। इसका सामान्य सूत्र, इसे अल्केन कहते हैं संतृप्त वाले को, आगे पढ़ेंगे। और सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two. मतलब अगर मान लेते हैं कार्बन हम चार ले लिए, आगे पढ़ेंगे, कार्बन चार होगा तो इसका रूट वर्ड आता है मेथ, तो इसमें हाइड्रोजन कितना होगा? तो हाइड्रोजन देखिए कार्बन एन होता है तो hydrogen two N plus two, तो चार है तो एन के जगह पे यहाँ के कितना रखेंगे, चार, तो चार दूना कितना हो जाएगा आठ, आठ में और दो के जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आठ दो दस। तो सी फोर एच टेन अगर है तो समझेंगे क्या है, संतृप्त है। कैसे? क्योंकि यह इस फॉर्मूला को C N H two N को फॉलो करता है, अर्थात ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और इसमें कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड बना हुआ है। उसके बाद अब रह गई असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का अर्थ होता है कि सिंगल छोड़ के कहीं कार्बन के बीच में डबल जुड़ा हो या ट्रिपल जुड़ा हो, कार्बन के बीच में इधर सिंगल है ठीक है, इधर भी सिंगल है ठीक है, लेकिन यहाँ क्या हो गया है बीच में डबल। इसमें सभी होंगे सिंगल से, इसमें क्या होगा कहीं बीच में एक जगह, दो जगह या तीन जगह, कम से कम एक जगह क्या हो, डबल हो या नहीं तो क्या हो, ट्रिपल हो। तो वैसी स्थिति में उस हाइड्रोकार्बन को क्या कहते हैं, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन दो प्रकार के हो गए, एक हो गया द्विआबंध वाले और एक हो गया त्रिआबंध वाले। तो द्विआबंध वाले को कहते हैं एल्कीन और त्रिआबंध वाले को कहते हैं एल्काइन। एल्कीन का सूत्र C N H two N, C N H two N केवल दुगना करना है। अगर यहाँ कार्बन चार है तो हाइड्रोजन कितना होगा, तो चार दूना के आठ, तो हाइड्रोजन कितना हो जाएगा आठ। सी फोर एच एट है तो हम क्या कहेंगे, एल्कीन ग्रुप का है कि अल्काइन ग्रुप का है। तो इस फॉर्मूला को फॉलो करता है तो ये अल्कीन है, क्योंकि इसमें और इसमें कैसा बंधन होगा, डबल बॉन्ड है। जबकि एल्काइन में क्या होगा, C N H two N minus two, तो वैसी स्थिति में सी फोर है तो एच कितना हो जाएगा, दुगना करके दो घटा देंगे, दुगना किए चार दुना के आठ, आठ में से दो घटा दिए कितना हो गया, छः हो गया। तो सी फोर एच सिक्स है तो ऐसी स्थिति में समझेंगे कि ट्रिपल बॉन्ड है और ये अल्काइन ग्रुप है। तो तीन कैटेगरी हमको अलग-अलग करना है। सूत्र अगर आपको एग्जाम्पल में जैसे दिया हुआ हो कि C five H ten, C five H ten है तो ये किसको किस कैटेगरी में रखेंगे, संतृप्त है कि असंतृप्त है। तो संतृप्त का उदाहरण होता है कि कार्बन से हाइड्रोजन दुगना प्लस दो होना चाहिए। कार्बन पाँच है, हाइड्रोजन संतृप्त होने के लिए कितना हो जाए, पाँच दुना के दस तो बारह होना चाहिए, जबकि है कितना दस। वैसे स्थिति में ये संतृप्त नहीं है।
असंतृप्त है। अब असंतृप्त में भी ये किस प्रकार का है, द्विक बंधन वाला है या त्रिबंधन वाला है? तो द्विबंधन वाला है कैसे जानेंगे? तो पाँच दुना के दस है, हाइड्रोजन कार्बन से कितना है, दो गुना केवल है, तो वैसे स्थिति में द्विक बंधन वाले फार्मूला टू एन का ये फॉलो कर रहा है। अगर आठ होता तो ऐसी स्थिति में हो जाता कि ये क्या है, एल्काइन ग्रुप का है, त्रिबंधन वाला है। तो इस तरह से द्विक बंधन, त्रिक बंधन या एकल बंधन की हम फार्मूला इसको याद रखेंगे, C N H two N plus two, इसमें केवल टू एन, इसमें टू एन माइनस टू। इस आधार पर हम संतृप्त असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के कैटेगरी कर सकते हैं। ये हाइड्रोकार्बन, इसके साथ साथ हमें एक विशेष जो है स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ना है। अभी जूनियर क्लास में हम लोग को थोड़ा सा केवल ध्यान देना है। ये बेंजीन है, ये साइक्लो कंपाउंड है, चारों ओर से बंद है। ये सब क्या होते हैं, खुली श्रृंखला वाले होते हैं, जबकि ये बंद श्रृंखला वाला हाइड्रोकार्बन है, चारों ओर से बंद है। तो ऐसी स्थिति में बेंजीन का सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, इसमें अल्टरनेट करके double bond, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond, और आप देखेंगे कार्बन यहाँ सिंगल, यहाँ हाइड्रोजन से सिंगल, यहाँ डबल, कुल मिला के अपना जो है अष्टक पूरा कर ले रहा है, चतुर्संयोजकता तो वो अपने पूरा कर रहा है। तो सभी कार्बन अपने वैलेंसी और ऑक्टेट को पूरा करके बेंजीन का निर्माण कर रहे हैं। तो बेंजीन, अब बेंजीन क्या होता है, हेक्सागोनल होता है, छः है तो छः कोण पर कार्बन है। इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, हेक्सागोन के रूप में ऐसे बनाकर, और एक जगह डबल बॉन्ड, फिर छोड़ देंगे सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर छोड़ देंगे, फिर सिंगल बॉन्ड के बाद डबल बॉन्ड। तो इस तरह से यहाँ पर ये बेंजीन का है, एक डबल, एक सिंगल, फिर डबल, सिंगल, फिर डबल, तो अल्टरनेट करके डबल बॉन्ड डालते हैं। या नहीं तो कई जगह कई बुकों में इसे इस तरह से बीच में गोला भी कर दिया जाता है, तो इस तरह से बेंजीन भी समझते हैं कि अब कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ डबल डालें, हम कहेंगे कि नहीं यहाँ नहीं डालेंगे, यहाँ डबल डालेंगे, यहाँ डबल होगा तो यहाँ सिंगल हो जाएगा, जितना जगह पर डबल है वो सब सिंगल हो जाएंगे, जो सिंगल है सब क्या हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे। अल्टरनेट छोड़ छोड़ के एक एक डबल सिंगल बॉन्ड से बेंजीन जुड़ा रहता है आपस में कार्बन उसके। उसके बाद हम लोग अब कार्बनिक यौगिक में एक चीज़ पढ़ने वाले हैं कि कार्बनिक यौगिकों में जो समूह होता है, एक होता है प्रक्रियात्मक समूह, जिसे फंक्शनल ग्रुप या क्रियात्मक जो है समूह कहते हैं। तो क्रियात्मक या फंक्शनल ग्रुप किसे कहते हैं? तो कार्बनिक यौगिकों में परमाणु या परमाणु का वह समूह जिस पर उसका रासायनिक गुण निर्भर करता है। जैसे मेथेनॉल है, मेथेनॉल का सूत्र है C H three O H. तो C H three O H में ओ एच जो है इसके प्रक्रियात्मक समूह है, ओ एच पे ही इसका सभी गुण निर्भर करेगा। अगर C H three और हम Cl कर दिए तो इसका जो है प्रक्रियात्मक समूह क्या होगा, Cl होगा। इस पर इसका रासायनिक गुण निर्भर करता है। तो इधर वाले भाग को OH जो है इसका क्रियाशील समूह है, जबकि कार्बन के श्रृंखला वाले इधर बड़ा भी हो सकते हैं, कई कार्बन जुड़ सकते हैं आपस में, तो उसको हम लोग कहते हैं अक्रियात्मक समूह। उस पर भौतिक गुण निर्भर करता है और क्रियात्मक समूह पर क्या निर्भर करता है, रासायनिक गुण निर्भर करता है। तो किसी भी कार्बनिक यौगिकों में परमाणु या परमाणुओं का वह समूह जिस पर उसका रासायनिक गुण निर्भर करता है वह उसका क्या कहलाता है, प्रक्रियात्मक समूह कहलाता है या क्रियात्मक समूह फंक्शनल ग्रुप कहलाता है। अब इस फंक्शनल ग्रुप के आधार पर समजातीय श्रेणी बनता है। समजातीय श्रेणी, यहाँ गलती है, समजातीय श्रेणी होमोलोगस सीरीज। तो होमोलोगस शब्द हम लोग जीव विज्ञान में भी पढ़ते हैं, होमोलोगस ऑर्गन, एनालोगस ऑर्गन, वो अलग चीज़ है। यहाँ हम लोग होमोलोगस, होमो मतलब होता है एक समान, अलोगस मतलब जहाँ से वो उसकी उत्पत्ति हुई है, आधार जुड़ाव जहाँ से वो उत्पन्न हुए हैं। तो वैसे कार्बनिक यौगिक जिनके क्रियाशील समूह प्रक्रियात्मक समूह क्या हो, एक समान हो। OH है तो सब में OH जुड़ा हो, Cl है तो सब में Cl जुड़ा हो, लेकिन थोड़ा अलग अलग हो। अलग अलग मतलब उसमें कार्बन क्या संख्या अलग अलग हो। जैसे यहाँ उदाहरण आप समझ सकते हैं, मेथेनॉल है C H three O H, क्या है OH। यहाँ अब कार्बन कितना हो गया, दो हो गया। फिर इसमें क्या है OH, इसमें भी क्या है OH, सब में OH है, कार्बन बढ़ता जा रहा है। तो ये एक ही समजातीय श्रेणी का है और इसको बोलेंगे अल्कोहल श्रेणी का। ये किस श्रेणी का है, अल्कोहल श्रेणी का है। अगर दो क्रमागत समजातीय श्रेणी, ये दोनों, ये फर्स्ट और ये सेकंड, मेथेनॉल और एथेनॉल के बीच में आप देखेंगे तो इसमें कितने का अंतर है, तो ओ एच ओ एच तो ये बराबर है, इसमें तीन हाइड्रोजन है, इसमें दो हाइड्रोजन है, तो कितना हाइड्रोजन बढ़ गया, दो हाइड्रोजन ज़्यादा हो गया, इसमें पाँच है। और कार्बन कितना बढ़ा, इसमें एक है, इसमें दो है, तो कितना कार्बन बढ़ा, एक कार्बन बढ़ा। इसमें भी कितना का वृद्धि हुआ है, तो एक कार्बन दो हाइड्रोजन का। तो किसी भी समजातीय श्रेणी के दो क्रमागत यौगिकों के बीच का अंतर कितना होता है, तो सी एच टू होता है। अब सी एच टू का अंतर, सी एच टू का अंतर के साथ साथ कभी एक एग्जाम में एक बार पूछा था कि इनके द्रव्यमान में कितने का अंतर होता है, तो कार्बन का बारह और हाइड्रोजन का एक होता है, दो हाइड्रोजन है तो कितना हो जाएगा दो, तो कितने का अंतर हुआ, चौदह ए एम यू का अंतर हुआ। तो दो क्रमागत समजातीय श्रेणी के सदस्यों का अंतर सी एच टू होता है और उनके द्रव्यमान का अंतर चौदह ए एम यू होता है।
समजातीय श्रेणी किसको कहेंगे? तो जिसके क्रियात्मक समूह एक समान हो। ये देखना है, सब में O H O H O H है, इसका मतलब ये क्या है? समजातीय श्रेणी के हैं। अब कार्बनिक यौगिकों के सूत्र, कार्बनिक यौगिकों के सूत्र हम लोग किस प्रकार लिखते हैं? तो सूत्र लिखने में एक होता है अणुसूत्र, जो पहले से हम लोग सीखे हुए हैं नाइन्थ क्लास से ही। जैसे मेथेन लिखना है तो एक कार्बन चार हाइड्रोजन, एन है तो एन के लिए हम लोग लगाएंगे क्या, C N H two N plus two. इसमें कार्बन दो है तो हाइड्रोजन दो दूना के चार और दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा छः। तो ये इसमें क्या है कि अणुसूत्र उसको कहते हैं कि किसी भी यौगिक में भाग लेने वाले तत्वों के सभी परमाणुओं को एक साथ कंडेंस करके संक्षिप्त रूप में लिखा जाए तो उसको क्या कहते हैं, अणुसूत्र कहते हैं। जबकि संरचना सूत्र में क्या किया जाता है कि उसी तरह का जैसे सी एच फोर है, यहाँ भी कार्बन एक है और हाइड्रोजन कितने हैं, चार है, लेकिन इसमें क्या किया गया है कि उसके बीच का बंधन दिखाया गया है कि कार्बन हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड से क्या है, जुड़ा हुआ है। इथेन को यहाँ पर भी स्ट्रक्चर दिखाया गया है कि दो कार्बन आपस में सिंगल बॉन्ड से और ये एक एक कार्बन तीन तीन हाइड्रोजन से जुड़े हुए हैं सिंगल बॉन्ड से। तो जब यौगिकों को उसमें भाग लेने वाले तत्व के परमाणु संकेत तथा उनके बीच में बंधन को एक छोटी रेखा के साथ, रेखाखंड के साथ बंधन भी दिखाया जाए तो उसे क्या कहते हैं, संरचना सूत्र। अब इसी संरचना सूत्र को थोड़ा संघनित संरचना सूत्र करते हैं। तो संघनित में केवल कार्बन के बीच का बंधन दिखाते हैं, हाइड्रोजन को कंडेंस करके उसके बगल में लिख देते हैं। जैसे इसको लिखना है तो यहाँ पर लिखा गया है एक कार्बन है, इस कार्बन दूसरा कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है, यहाँ पर कितने हाइड्रोजन है तो तीन हाइड्रोजन है, तो सी एच थ्री यहाँ हो गया। इसके पास कितने हैं तो यहाँ भी सी एच थ्री ऐसे लिख देंगे। तो इस तरह से जब केवल कार्बन के बीच का बंधन दिखाया जाए और हाइड्रोजन को उस कार्बन के बगल में ही पूर्ण रूप से जो संख्या के साथ लिख दिया जाए तो उसे संघनित संरचना सूत्र कहते हैं। और एक होता है त्रिविमीय संरचना सूत्र। तो त्रिविमीय में फिर हमको बॉन्ड का दिखाना पड़ता है, और जैसे एक्स वाई जेड तीन बीमा होती है, लंबाई चौड़ाई मोटाई, तो हमको ये दिखाना पड़ता है। बोर्ड तो अभी क्या है हमारा दो बीमा में है, इसमें क्या है एक्स है और वाई है, जबकि हम जेड को नहीं दिखा पा रहे हैं। तो यहाँ हम पेज पे भी नहीं दिखा पाते हैं, तो उसको त्रिविमीय जैसे मेथेन का दिखाना है तो यहाँ पर हम तो सिंपल सा स्ट्रक्चर फार्मूला दिखाए। अब उसको त्रिविमीय जब दिखाना है तो ये हाइड्रोजन की स्थिति दिखाना पड़ेगा। यहाँ पर जो रेखाखंड है, ये ये रेखाखंड और ये रेखाखंड, ये दोनों बता रहे हैं कि ये हाइड्रोजन इसी बोर्ड के तल में है, पेज के तल में है। जबकि वेज लाइन, ये तिरछी जो रेखा है इस तरह से त्रिभुज के रूप में, ये वेज लाइन है और ये वेज लाइन जो है बताता है तल से क्या बाहर, ये हाइड्रोजन क्या है तल से बाहर है, यहाँ पर जुड़ा हुआ है। जबकि ये जो है रेखा डॉटेड लाइन जो है ये बताता है कि ये हाइड्रोजन क्या है तल के अंदर है, उसके अंदर जो है पीछे बोर्ड से पीछे हाइड्रोजन जुड़ा है। तो इससे पता चल रहा है कि आगे भी हाइड्रोजन है, बोर्ड के पीछे में भी हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन बोर्ड के तल में है। तो इस तरह से तीनों बीमा हो गया, लंबाई भी हो गया, चौड़ाई भी हो गया और मोटाई भी हो गया। तो इस तरह से तीनों बीमा में भी दिखाया जाता है, तब जाके उसको क्या कहते हैं, त्रिविमीय सूत्र कहते हैं। मुख्य रूप से हमको संरचना सूत्र और संघनित सूत्र का ध्यान रखना जरूरी है और इसी के बारे में पढ़ना है। अब कार्बनिक यौगिकों का बार बार आ रहा था कि मेथेन, आप देखे भी होंगे मेथेनॉल, एथेनॉल, प्रोपेनॉल। तो उस स्थिति में आप ये सोच रहे होंगे कि इसका नाम ऐसे क्यों हो गया है, किसी में कार्बन दो गो है, किसी में कार्बन तीन गो है, एक गो है, नाम अलग अलग है। तो कार्बनिक यौगिकों की संख्या कितनी है, ढाई करोड़ है। और ढाई करोड़ कार्बनिक यौगिकों की संख्या और उनका नाम याद करना थोड़ा मुश्किल काम है, सबके लिए मुश्किल है। तो इसके लिए आईयूपीएसी सिस्टम के अंतर्गत जो है नामकरण की एक व्यवस्था बनाई गई है, एक पद्धति बनाई गई है, और उस ढंग को पढ़ लेंगे तो हमें नामकरण और उसके बारे में सूत्र लिखने में आसानी होगी। और उसी को समझने के लिए हमें जो है सबसे पहले ये जो है चार्ट जो है ये सारणी याद करना पड़ेगा। इसमें क्या है, कार्बन की परमाणुओं की संख्या एक से लेकर दस तक है और इसका मुख्य पद हमको याद करना पड़ेगा। एक कार्बन होगा तो क्या बोलेंगे, मेथ बोलेंगे, दो होगा तो एथ बोलेंगे, तीन होगा तो प्रोप, चार होगा तो ब्यूट, पाँच होगा तो पेंट, छः होगा तो हेक्स, सात होगा तो हेप्ट, आठ ऑक्ट, नौ नॉन, दस डेक। ये मुख्य पद हमेशा इसको जो है ध्यान रखना है। एक से दस तक ये केमिस्ट्री, organic chemistry की गिनती है और इसको बिल्कुल याद करना है। इसको नहीं याद करेंगे हम organic chemistry के नामकरण या सूत्र नहीं लिख पाएंगे। ये की मेथड है और इससे जो है सारणी को बिल्कुल याद करना है। अब जैसे जो है आप समझिए कि यहाँ एक कार्बन का मेथ बोलते हैं। अब यहाँ पर इसका जैसे दिया गया है कि यहाँ कार्बन सी है तो एक कार्बन है तो हाइड्रोजन कितना होगा, तो यहाँ चार रखा गया है। हाइड्रोजन जो है चार क्यों होगा, तो एक है एन का वैल्यू कितना है, कार्बन के पास एन होता है ना, सी एन एच Two N plus two, alkane का उदाहरण देख रहे हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन का। तो कार्बन एक है तो एन के जगह पे एक, एक और दो से गुणा होगा तो कितना होगा दो, और फिर उसमें दो जोड़ेंगे तो कितना होगा चार, तो चार हाइड्रोजन होगा। अब कार्बन एक है तो पद क्या लेंगे, मेथ। अब इस फॉर्मूला पर है संतृप्त हाइड्रोकार्बन अल्केन के फॉर्मूला पर है, तो उसमें लास्ट में जोड़ते हैं मेथ, में जोड़ देंगे क्या एन, मेथ और प्लस एन, तो क्या बना मेथेन। दो कार्बन है और छः हाइड्रोजन है, तो छः हाइड्रोजन है तो कितना हुआ दो दूना के चार और प्लस दो छः है, इसका मतलब ये संतृप्त है, अल्केन ग्रुप है, अल्केन ग्रुप है तो उस स्थिति में दो कार्बन है तो एथ, और इसके साथ यहाँ पर प्रत्यय क्या जोड़ेंगे तो एन जोड़ेंगे, तो क्या बनेगा एथेन। तीन कार्बन है तो मुख्य पद लेंगे प्रोप, और हाइड्रोजन अल्केन जैसा दिख रहा है, तीन दूना के छः और दो आठ, तो ये एन जोड़ेंगे प्रोपेन बनेगा। इसमें भी एन जोड़ेंगे क्योंकि सब में देख रहे हैं तो इसी फॉर्मूला को फॉलो किया गया, हाइड्रोजन की संख्या कार्बन की परमाणु संख्या से दो गुना प्लस दो के बराबर है। जैसे यहाँ आठ है तो कार्बन आठ, तो आठ दूना के आठ दूना के सोलह, और सोलह और दो जोड़ेंगे तो कितना होगा अठारह, तो उसमें क्या होगा आठ है तो मुख्य पद क्या लेंगे ऑक्ट, ऑक्ट, ऑक्ट करके यहाँ पर क्या कर लेंगे नॉन एन जोड़ लेंगे, सॉरी ऑक्टेन कर लेंगे तो एन जोड़ेंगे। तो इस तरह से जब हम इसको याद कर लेंगे तो एन जोड़ के उसके बाद इन जोड़ेंगे, जब डबल बॉन्ड होगा तो क्या जोड़ेंगे इन जोड़ेंगे, तो मैथ में ही नहीं जोड़ेंगे क्योंकि डबल बॉन्ड के लिए दो कार्बन मुख्यतः होना जरूरी है। तो चालू होगा कहाँ से ene, ethene, propane, butene, pentene, yne भी जोड़ना होगा तो यहीं से चालू होगा दो कार्बन से, तो इथाइन, प्रोपाइन, तो वो जोड़ते चले जाएंगे।
बाकी बाकी कार्बन के लिए बाकी कार्बन।
हम्म, कटिए। अब हम लोग समझते हैं कि इसके नामकरण में जो क्रियाशील समूह है ओ एच जुड़ता है, चाहे सी डबल ओ एच जुड़ता है, ये सब क्रियाशील समूह है, उसके सूत्र हैं। तो उसके लिए हम प्रत्यय क्या लेंगे, एन कब लेंगे, इन कब लेंगे, आइन कब लेंगे, इल कब लेंगे। तो इसके लिए भी एक सारणी, ये दो सारणी हम लोग को बिल्कुल याद करना है। एक तो एक से दस तक कार्बन होंगे तो उसके लिए मुख्य पद हम लोग क्या क्या लेंगे। मुख्य पद जब जान जाएंगे तो उसके साथ प्रत्यय जोड़ने का प्रयास करेंगे। तो प्रत्यय जोड़ने के लिए हम किस सूत्र के लिए क्या प्रत्यय लेंगे उसकी सारणी दी गई है। <coughs> जैसे अल्केन है तो अल्केन का हम बता बार बार कह रहे हैं कि C N H two N plus two, अगर इस स्थिति में अगर कोई यौगिक मिलता है तो वहाँ समझेंगे कि सिंगल बॉन्ड है और संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और वह क्या है, अल्केन क्रियाशील समूह है। अल्केन जब है तो उसके लिए प्रत्यय क्या लेंगे, एन लेंगे। अगर कार्बन से हाइड्रोजन केवल दुगना है, C N H two N formula पर है, तो वैसे स्थिति में डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, असंतृप्त में क्या है, द्विक बंधन वाला अल्कीन है, तो उसके लिए क्या लेंगे, इन लेंगे। अगर C N H two N minus two है तो उस स्थिति में यहाँ पर क्या होगा, ट्रिपल बॉन्ड होगा, और ट्रिपल बॉन्ड होगा तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का एल्काइन होगा, और उसके लिए प्रत्यय हमको याद होगा करना पड़ेगा आइन। और एक चीज़ समझते हैं कि अगर carbon C N H two N plus one है, जैसे मान लेते हैं इसमें कार्बन दो तो हाइड्रोजन कितना हो जाएगा इसके आधार पर, तो सी टू एच दो दूना के चार और दो छः, इसमें कार्बन दो तो इसमें हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, केवल दुगना चार, इसमें कार्बन दो तो इसमें हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, तो दो दूना के चार में से दो घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, हाइड्रोजन दो। तो इसका नाम क्या होगा, तो इसका नाम दो कार्बन है तो मुख्य पद क्या लेंगे, एथ। एथ में क्या जोड़ेंगे, एन, तो इसका क्या होगा, एथेन, चाहे इथेन कई किताबों में दिया है। इसका क्या होगा, एथिन, इथिन। इसका क्या होगा, तो इथ में क्या जोड़ देंगे, आइन, तो इथाइन। उसी तरह से यहाँ पर अब कार्बन जितना है उससे हाइड्रोजन दुगना करके एक जोड़े, मतलब कार्बन दो है तो हाइड्रोजन दो दुना के चार और एक पाँच, तो एक अभी इसके पास बॉन्ड बचा हुआ है किसी के साथ, OH के साथ, किसी क्रियाशील समूह के साथ जुड़ेगा, तो इसको कहते हैं अल्किल ग्रुप, और इसमें जोड़ते हैं इल। तो अगर क्या होगा, इस अगर इस तरह का है तो इसे एथ या इथ और उसमें इल जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, एथिल, एथिल, मेथिल, इस तरह से। तो ये कार्बन पर निर्भर करेगा, वहाँ से मुख्य पद लेंगे और उसके बाद ये हाइड्रोजन कितने की संख्या में है उसके अनुसार से हम प्रत्यय चुनेंगे। उसके बाद ये जब कर लेंगे तो अगर ये जुड़ा हुआ है तो इसके लिए भी प्रत्यय जोड़ेंगे। अगर OH है तो अल्कोहल है उसके लिए ऑल, सी एच ओ है तो अल्डिहाइड है, उसके लिए ऑल। सी ओ है, एच बीच से हट गया है तो उसके लिए ओन, कीटोन ग्रुप है। सी डबल ओ एच है तो उसके लिए ओइक अम्ल, जैसे एथेन, यहाँ एथ और इसी में यहाँ ओ एच जुड़ जाए, यहाँ पर क्या जुड़ जाए, ओ एच, तो क्या हो जाएगा? तो अब यहाँ पर एथ लेंगे, सॉरी एथ, उसमें जोड़ेंगे एन, तो एथेन, और फिर इसके लिए जोड़ेंगे ऑल, तो क्या बन जाएगा, एथेनॉल। तो C two H five O H को क्या कहेंगे, एथेनॉल कहेंगे। अलग अलग कार्ब, अगर सी डबल ओ एच है तो कार्बोक्सिलिक अम्ल, ओइक अम्ल उसके लिए जोड़ेंगे। एस्टर है तो इसके लिए थोड़ा सा समझना है, नामकरण में समझेंगे। एक भाग में, इधर वाले भाग में जो जुड़ेगा अल्किल ग्रुप, ये इस तरह का भाग आर जुड़ेगा, इधर आर जुड़ सकता है, इधर आर डैश जुड़ सकता है, दोनों। तो एक पार्ट को अल्किल बोलेंगे, एक पार्ट को जो है ओ एट बोलेंगे। उसी तरह से ओ का दोनों तरफ आर आर जुटेगा, तो वैसी स्थिति में एक तरफ का ऑक्सी जोड़ के और एक तरफ सीधा अल्केन बोलेंगे। और कुछ उपसर्ग भी होते हैं, मतलब उसको पहले जो है लिखा जाता है, तो पहले लिखा जाता है तो उसमें जो है क्लोरीन सी एल है तो क्लोरो, फ्लोरीन है तो फ्लोरो, ब्रोमीन है तो ब्रोमो, आयोडीन है तो आयोडो, ये उपसर्ग के रूप में लिखा जाता है। अब इस नामकरण को दो सारणी हम लोग समझ गए, एक कि कार्बन कितने हैं तो उसके लिए मुख्य पद क्या लेना है, उसके बाद दूसरा कि उसमें single bond double bond O H है तो उसके लिए हम प्रत्यय क्या जोड़ेंगे या उपसर्ग क्या जोड़ेंगे। अब उसके बाद हमें नामकरण समझना है। देखिए इस पार्ट में दो ही चीज़ मुख्य समझना है हम लोग को, एक नामकरण, नामकरण जब सीख जाएंगे तो सूत्र लिखना भी सीख जाएंगे, और उसके बाद दूसरा हम लोग को समयता समझना है। तो नामकरण, सूत्र लिखना, संरचना सूत्र हो और संघनित संरचना सूत्र हो, तथा हम लोगों को समवयवता इस पाठ की मुख्य चीज़ें हैं। तो अभी हम लोग नामकरण समझेंगे कि नामकरण कैसे करते हैं, एक थोड़ा सा अलग हम लोग समझते हैं जो आईयूपीएसी का सिस्टम है उसके अनुसार से। तो हमें सबसे पहले किसी भी कार्बन के जो कार्बनिक यौगिक दिया गया है उसमें लंबी श्रृंखला का चुनाव करना है। और लंबी श्रृंखला का मतलब ये होता है कि जैसे यहाँ पर है तो इसमें हम लंबी श्रृंखला चुनेंगे तो एक यहाँ से चालू होंगे, एक दो तीन, तो एक दो तीन कितने कार्बन परमाणु आ रहे हैं? तो तीन आ रहे हैं। अगर इधर से एक दो तीन ऐसे भी चले जाएंगे यहाँ से, तब भी एक दो तीन आ रहे हैं। नीचे भी जाएंगे तो एक दो तीन आ रहे हैं, ऊपर से नीचे चले जाएंगे तब भी एक दो तीन, ऐसे जा रहे हैं तब भी एक दो तीन। तो ऐसी स्थिति में अधिकतम इसमें तीन ही आ रहे हैं। तो तीन आ रहे हैं तो हमें जो है सबसे पहले काम ये करना है, जैसे मान लेते हैं आप एक, एक दूसरा उदाहरण समझते हैं, इस तरह का दिया हुआ है। अब इसमें हम कार्बन की श्रृंखला चुनाव करेंगे तो एक दो, कोई कहेगा कि ऐसे चले जाते हैं, एक दो तीन कितना हुआ चार, कोई कहेगा कि नहीं ऐसे चले जाते हैं तो कितना हुआ एक दो तीन, एक दो तीन चार हुआ। कोई कहेगा कि नहीं ऐसे जाते हैं सीधा सीधा तो कितना हुआ एक दो तीन चार पाँच। तो ये सीधे वाले में हमको कितना मिला पाँच। तो लंबी श्रृंखला कौन हुआ, ये सीधे वाला। तो सबसे पहले हमें लंबी श्रृंखला चुनाव करने का जो है वो समझना है। तो श्रृंखला हम कहीं से किनारे से शुरू करेंगे, बीच में मोड़ भी सकते हैं या सीधे भी जा सकते हैं, बस उस रास्ते में एक बार जाना है फिर लौट के नहीं आना है। तो उसमें हम देखेंगे कि सबसे अधिक कार्बन किस रास्ते में पड़ रहा है, कैसे कैसे जा रहे हैं, तो हमको अधिक कार्बन मिल रहा है। उसके बाद जब इसको चयनित कर लेंगे तो हम किनारे से जो चयनित किए हमारा ये श्रृंखला हुआ। अब इसको नंबर देंगे तो या तो इधर से देंगे एक दो तीन, तो इसको नंबर दिए एक दो तीन। कोई कहेगा कि ना हम इधर से भी नंबर देंगे तो दोनों ओर से आप नंबर दे सकते हैं। नंबरिंग का सिस्टम समझेंगे कि नंबरिंग कौन सही होगा। तो अभी इसमें दोनों ओर से नंबरिंग सही है। अब हमारा ये मुख्य श्रृंखला ये हुई, इसको चुनाव किए हैं, ये वाला नहीं है, ये वाला गलत है, मान लेते हैं ये भी सही है, अभी इस हाल के लिए ये भी सही, इसमें भी तीन ही आ रहे हैं, तो हम एक ही लेके चलते हैं ये वाला। अब इसके बाद इसमें यहाँ पर दो नंबर पर ये तो हमारे श्रृंखला में नहीं है क्योंकि हम इसको श्रृंखला माने हैं, तो ये कार्बन हमारे श्रृंखला में नहीं है तो ये शाखा में चला गया और नीचे वाला भी शाखा में चला गया। ये शाखा में गया तो कितना गया है, तो सी एच थ्री गया है। तो सी एच थ्री याद कीजिए, सी एच थ्री क्या है, अल्किल ग्रुप है, क्योंकि कार्बन जितना है हाइड्रोजन उससे दुगना प्लस एक है, तो यह अल्किल ग्रुप है, तो इसके लिए क्या होगा, इल जोड़ेंगे, ये भी अल्किल ग्रुप है। तो वैसी स्थिति में इसका नामकरण करेंगे, शाखा का नाम करेंगे नंबर के साथ, मुख्य पद लिखेंगे श्रृंखला जो लिए हैं उसके अनुसार। उसके बाद प्राथमिक प्रत्यय एन है, इन है, आइन है, उसके बाद द्वितीयक प्रत्यय ऑल है, अल है, उसको जोड़ेंगे। तो ये हमारा मुख्य सिस्टम बनता है।
नंबर के साथ सखा, उपसर्ग है तो उपसर्ग, मुख्य पद, प्राथमिक प्रत्यय और द्वितीयक प्रत्यय। जो मुख्य अगर इतना ही आता है तो हम इतना ही लिखेंगे, मुख्य पद, प्राथमिक प्रत्यय। अगर ये सब भी आते हैं तो इसको भी इंक्लूड करेंगे, जो जो रहेगा उसको इंक्लूड करेंगे उसी नंबर से। अब इसका जैसे हमको लिखना है नाम, तो यहाँ पर सखा दो जुड़े हुए हैं, मुख्य श्रृंखला हमारी ये हो गई, तो ये दोनों शाखा के रूप में है, तो इसको लिखेंगे मैथ, एक कार्बन का है तो क्या होगा सखा मैथ, ये भी एक कार्बन का है तो क्या होगा मैथ, तो मैथ और इल, तो मैथिल, ये भी है मैथिल, तो मैथिल मैथिल दो बार नहीं लिखेंगे क्योंकि दो बार मैथिल है तो उसके लिए हम डाई शब्द का उपयोग करते हैं रसायन शास्त्र में, तो एक ही बार लिखेंगे डाई मेथिल, चाहे डाई मिथाइल, कई किताबों में मिथाइल भी दिया है, तो मिथाइल। अब इसके बाद यहाँ डाई मिथाइल, तो इसका नंबर बताना पड़ेगा, तो इस लाइन में कौन नंबर पर जुटा है, तो ये दो नंबर कार्बन पे इस पे आकर ये जुड़ रहा है, इसलिए क्या होगा दो दो, पहले भाई दो पर, दूसरा भी किस पे दो पर, तो टू टू, और कौन क्या जुटा है तो मिथाइल जुटा है, दोनों मिथाइल है इसलिए डाई मिथाइल। और लंबी श्रृंखला में कितने कार्बन है मुख्य पद वो बनेगा, तो तीन कार्बन है तो क्या बनेगा प्रोप। और उसके बाद किस बॉन्ड से जुटा है तो सिंगल बॉन्ड से जुटा है तो क्या लेंगे एन, तो क्या बनेगा प्रोपेन, यहाँ प्रोपेन नहीं प्रोपेन। तो इसके नाम, इसका नाम क्या होगा di two two di methyl propane. अगर इसका नाम करेंगे तो ये सखा में है, तो सखा में है तो इसका नाम क्या हो जाएगा मिथाइल। कितना पर एक दो तीन, इधर से भी करेंगे तो एक दो तीन, तो तीन नंबर पर है थ्री मिथाइल। और पाँच है तो पाँच का क्या होता है मुख्य पद पेंट, और उसमें सब सिंगल बॉन्ड है तो प्रत्यय क्या लगेंगे एन, तो पेंटेन। अब इसी नामकरण को यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि यहाँ नाम कैसे हुआ है। तो कार्बन इसमें देखेंगे तो यहाँ से ऐसे चुने, इस लाइन में कितने कार्बन आ रहे हैं तो इसमें एक दो तीन चार कार्बन आ रहे हैं, चार कार्बन आ रहे हैं तो चार कार्बन के लिए मुख्य पद क्या आएगा ब्यूट। उसके बाद बॉन्ड कैसा है कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड है तो उसके लिए प्रत्यय क्या लगाते हैं एन, तो क्या बनेगा ब्यूटेन। इसका नाम क्या हो जाएगा ब्यूट प्लस एन मतलब ब्यूटेन। अभी इसमें कहीं भी कोई शाखा नहीं है। उसी प्रकार दूसरे वाले में देखते हैं तो यहाँ कितने कार्बन है श्रृंखला में, तो एक दो तीन चार, तो क्या बन गया ब्यूट। उसके बाद अब इसमें बॉन्ड कैसा है तो ये सिंगल देख रहे हैं लेकिन बीच में क्या आया है डबल आया है। तो जब डबल आ गया द्विक बंधन हो गया तो क्या जोड़ेंगे इन।
तो ब्यूटीन हो गया। अब ब्यूटीन हो गया, लेकिन इस बॉन्ड का जगह अगर यहाँ भी डबल होता तब भी कहते हैं कि ब्यूटीन है, यहाँ भी होता तब भी कहते हैं ब्यूटीन है। वैसी स्थिति में इस डबल बॉन्ड का जगह बताना पड़ेगा। तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, तो ये किस पे पड़ रहा है? दो और तीन के बीच में। दो और तीन के बीच में पड़ रहा है तो तीन पर नहीं बोलेंगे, कितना बोलेंगे? लो नंबर बोलते हैं, तो क्या बोलेंगे? टू ब्यूटीन, या नहीं तो ब्यूट टू इन भी बोल सकते हैं। ब्यूट चार कार्बन है तो ब्यूट, और डबल बॉन्ड का स्थान कितना है तो दूसरा तीसरा के बीच में है, तो तीसरा ना बोल के क्या बोलेंगे? दूसरा, कम वाला बोलना है तो टू इन बोलेंगे। उसी तरह से यहाँ देखिए, यहाँ, यहाँ से श्रृंखला चुने कार्बन के, तो एक दो तीन, तो क्या आएगा? प्रोप। बॉन्ड कैसा है? तो सिंगल बॉन्ड है कार्बन के बीच में, तो क्या जुटेगा? एन। ये ओ OH है तो अभी द्वितीयक प्रत्यय आ गया, तो द्वितीयक प्रत्यय आ गया तो क्या इसमें लगाएंगे? ऑल, तो क्या होगा? प्रोपेनॉल। अब इस प्रोपेनॉल में हमें एक ध्यान ये रखना है कि ये ओ OH यहाँ जुटा है, अगर यहाँ जुटा तो अलग होता, यहाँ जुटता तो अलग होता। अब ये कहाँ पर जुटा है? तो एक दो तीन, कौन नंबर कार्बन पर जुटा है? तीन नंबर पर, तो कहेंगे क्या? त्रि, तीन प्रोपेनॉल। अब हम बोले हैं कि नंबरिंग जो है, जो श्रृंखला का नंबरिंग आप दोनों तरफ से कर सकते हैं, इधर से करके देखिए तो ये कितना होगा? एक, है कितना होगा? दो, ये कितना होगा? तीन। तो अब कितना पर जुटा है? एक पर, तो एक पर ओ एच बोलेंगे कि तीन पर ओ एच बोलेंगे? तो क्या बोले हैं कि लो नंबर जिधर से आएगा वहीं बोलना है, तो हम इसको बोलेंगे वन प्रोपेनॉल। तीन प्रोपेनॉल क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, एक प्रोपेनॉल बोलना सही होगा। अगर यहाँ पर होता तो क्या बोलते हैं? दो प्रोपेनॉल। अगर यहाँ पर होता तो क्या बोलते हैं? कोई कहे तीन प्रोपेनॉल, तो नहीं, तीन प्रोपेनॉल इधर वाला गलती हो जाएगा। अब तो इधर वाले से गिनती करेंगे तो यहाँ भी होता तो बोलते क्या? वन प्रोपेनॉल, यहाँ वन, यहाँ भी वन, यहाँ ओ एच होता तो बोलते टू प्रोपेनॉल। उसी तरह से अगर सी एल है तो सी एल है तो ये उपसर्ग जाता है, तो इसको पहले बोलेंगे कौन नंबर पर जुटा है, तो एक दो तीन, इधर से नहीं, इधर से करेंगे तो एक दो तीन, तो एक नंबर पर जुटा है तो वन क्लोरो, क्लोरीन है तो क्लोरो, और तीन कार्बन है तो प्रोप, सिंगल बॉन्ड से जुटा है तो एन, तो वन क्लोरोप्रोपेन।
इसका नामकरण, तो इसके नामकरण में एक दो तीन चार पाँच छः, सीधा है, सीधा इसका नाम हुआ। छः है तो हेक्स, सिंगल बॉन्ड से जुटा है तो एन, तो क्या बनेगा हेक्सेन। उसके बाद अभी इसमें देखिए ये ईथर ग्रुप का है तो ओ बीच में है और इधर भी जुड़ा है, इधर भी आर ग्रुप जुटा है। इधर क्या जुटा है तो सी और सी दो कार्बन का जुटा है तो एथ, और उसमें इसको ले लेंगे तो क्या बनेगा एथॉक्सी। एथ में ऑक्सी जोड़ दिए तो एथॉक्सी। उसके बाद दूसरा भाग भी दो कार्बन का है तो एथ। ये एथेन किसके लिए आया है तो इतने भाग के लिए। इस भाग के लिए क्या आया है तो एथ में ऑक्सी आया है। इस भाग के लिए क्या है एथ में एन आया है। तो एक भाग में ऑक्सी, दूसरे भाग में क्या जोड़ते हैं एन जोड़ते हैं, तो एथॉक्सी एथेन इसका नाम हुआ। उसी तरह से यहाँ अगर देखेंगे तो श्रृंखला ऐसे चुने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात जो है यहाँ पर कार्बन है, सात कार्बन में अब हमको देखना है कि हेप्ट लेंगे, हेप्ट के बाद डबल बॉन्ड देखेंगे कि है तो डबल बॉन्ड कितने पर है। अगर इधर से देखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो कितना नंबर पर पड़ा दो नंबर पर। ये डबल बॉन्ड कितना पाँच छः के बीच में है तो कितना बोलेंगे पाँच नंबर पर। तो दो नंबर कार्बन पर भी डबल बॉन्ड है और पाँच नंबर कार्बन पर भी डबल बॉन्ड है, तो टू फाइव और डबल बॉन्ड है तो इन, और दो गो डबल बॉन्ड है तो इसलिए क्या बोलेंगे डाई इन। इधर से करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये कितना नंबर पे आएगा दो नंबर पे। ये डबल बॉन्ड कितना पे आएगा पाँच पे। तो दोनों ओर से आप नंबरिंग करेंगे तो सही है। इधर से भी नाम करेंगे तो हेप्ट टू फाइव डाइन, इधर से नंबरिंग करेंगे तो हेप्ट सात कार्बन है तो हेप्ट और डबल बॉन्ड दो पर, फिर दूसरा डबल बॉन्ड पाँच पर, उसके बाद डबल बॉन्ड के लिए इन और दो डबल बॉन्ड है इसलिए डाई इन। इसके लिए तो यहाँ इसमें ये नाम यहाँ गलत है, सीधा यहाँ से ऐसे जाते हैं तो क्या है एक दो तीन चार, चार कार्बन है तो क्या बोलेंगे ब्यूट सिंगल बॉन्ड से जुटा है तो क्या बोलेंगे, एन, तो क्या होगा, सीधा ब्यूटेन। इसमें कीटोन ग्रुप नहीं है, प्रोपेनोन नहीं है, या नामकरण ये गलत है। इसमें तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार कार्बन है तो ब्यूट, सिंगल बॉन्ड से है तो एन, और लास्ट में सी एच ओ है तो अल बोलते हैं। इसके लिए क्या करते हैं, अल, तो ब्यूटेनल, तो क्या बन जाएगा, but plus N plus ol, butanal. अब इसमें नंबरिंग करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये हमेशा ऑल ग्रुप कहाँ रहता है, एक नंबर पर किनारे ही रहेगा। अगर बीच में आ जाएगा तो कीटोन बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सी डबल ओ बीच में है, इधर भी ग्रुप है और इधर भी आर ग्रुप है। तो एक ग्रुप को जो ओ के साथ जुड़ा हुआ है उसको इथाइल बनाकर जो है अल्किल ग्रुप लिख लेते हैं और दूसरे वाले भाग को ओ एट बनाकर लिखते हैं। तो इधर वाला भाग यहाँ आ गया है, इसको क्या बोलेंगे, दो कार्बन का है तो एथ, अल्किल ग्रुप है तो एथाइल, और इधर वाले भाग में कितने कार्बन हो गए, एक दो तीन, तो तीन के लिए प्रोप, सिंगल बॉन्ड से है तो एन प्रोपेन, और सी डबल ओ है तो उसके लिए ओ एट, तो क्या बन जाएगा, प्रोपेनोएट। उसके बाद यहाँ देखते हैं प्रोपेनोइक अम्ल के लिए कार्बोक्सिलिक अम्ल है तो वही अम्ल लगाते हैं, तो एक दो तीन, तो प्रोप सिंगल बॉन्ड है तो एन प्रोपेन तक गए। उसके बाद सी डबल ओ एच है तो प्रोपेन में क्या जोड़ेंगे, ओइक अम्ल, तो क्या बनेगा, प्रोपेनोइक अम्ल बन जाएगा। उसी प्रकार इसका भी नामकरण आप कर सकते हैं। इसके नामकरण में आप क्या लिखेंगे, आप इसको होमवर्क में भी अपना इस्तेमाल कर सकते हैं और कमेंट में डाल सकते हैं। ऐसे हम बता दे रहे हैं कि यहाँ से नंबरिंग करेंगे तो नंबरिंग करेंगे तो एक दो तीन चार, चार कार्बन है, ये हमारा केस में चला गया, श्रृंखला से अलग हो गया, ब्रांच में चला गया, शाखा में, क्योंकि यहाँ से अगर कोई लेता है एक दो तीन चार, सॉरी एक दो तीन, तो ये कम नंबर आया, इसमें चार नंबर आया। हाँ, यहाँ से अगर ऐसे जाते हैं तब भी हमारा चार नंबर आ सकता था, एक दो तीन चार, तो वो सही होता, लेकिन हम सीधा यहाँ से लिए चार, चार से अधिक नहीं आ रहा है, तो चार से अधिक नहीं आ रहा है। अब नंबरिंग किए इधर से एक दो, तो ये ब्रांच का नंबर कहाँ पर पड़ा, दो नंबर पर, तो दो नंबर पर इसको लिखेंगे। ब्रांच पहले लिखा जाता है शाखा, शाखा में कितने कार्बन है, एक कार्बन, तो मेथ, और अल्किल ग्रुप है तो मेथाइल, चाहे इल जोड़ते हैं कई लोग, तो मेथाइल, और चार कार्बन है तो क्या लिखेंगे, ब्यूट, और सिंगल बॉन्ड से जुटा है तो क्या लिखेंगे, ब्यूटेन। तो क्या होगा, टू मिथाइल ब्यूटेन। इसका नामकरण देखते हैं तो इसमें नामकरण करने में हम जो है पहले क्या करेंगे, लंबी श्रृंखला का चुनाव करेंगे। अब लंबी श्रृंखला में, इस श्रृंखला में क्या देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है। उसके बाद इसमें यहाँ से ऐसे आते हैं तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इधर से किधर भी जाते हैं तो चार। अब एक हम ऑप्शन यहाँ से लेते हैं, एक यहाँ से एक दो तीन चार, फिर इधर जाते हैं तो तीन यहाँ तक हो गए, चार पाँच छः, इसमें टोटल कितने आ रहे हैं, छः आ रहे हैं। तो हम इस लाइन को चुनेंगे, या ऐसे भी जा सकते हैं, यहाँ से भी जा सकते हैं, तो छः से अधिक नहीं आ रहे हैं। अब छः हमारे मुख्य श्रृंखला के कार्बन हो गए। उसके बाद अब नंबरिंग करेंगे तो नंबरिंग हमारी श्रृंखला ये हुई, ये वाली नहीं हुई, श्रृंखला ये बनी जिसमें जो है अधिक कार्बन परमाणु जुड़े हैं, छः कार्बन हमको मिल रहे हैं। नंबरिंग करेंगे यहाँ से तो एक दो तीन चार पाँच छः। अगर इधर से नंबरिंग करते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः। अब इस दोनों तरफ के नंबरिंग में श्रृंखला का नंबरिंग की है तो उसमें हमको ये देखना है कि कौन सा नंबरिंग सही है। तो इधर से जाते हैं तो ये ब्रांच है और ये भी ब्रांच है और यहाँ भी ब्रांच है, क्योंकि श्रृंखला हमारी ये है तो तीन ब्रांच में है और तीन ब्रांच में है तो ये दोनों दो नंबर पर है तो दो, फिर ये भी कितना पर है, दो पर, दो, और ये कितना पर जाएगा तो तीन पर, ये जोड़ लेंगे तो कितना हो गया, चार तीन सात। अब इधर से देखते हैं तो इधर से हमारा ब्रांच कहाँ पर आ रहा है, तो एक दो तीन चार पर, ये चार नंबर पे ये ब्रांच जुड़ रहा है, और ये कितना पर, तो इधर से आ रहे हैं तो पाँच नंबर पर पड़ रहा है, तो कितना हो जाएगा चार, अब प्लस ये कितना पर पाँच पर, फिर ये कितना पर पाँच पर, तो कितना हो गया चौदह। तो नंबरिंग हमारा वो सही होता है जिससे जो हमारा सम ऑफ या सेट जो है लोवेस्ट पड़े, कम पड़े। तो हमारा ये नंबरिंग सही है, ये नंबरिंग क्या होगा, गलत होगा। अब कौन सा नंबरिंग सही है, तो हम इधर से जो जा रहे हैं वो सही है, ये वाला हमारा नंबरिंग क्या है, गलत है।
अब जब नंबरिंग कर लिए, पहले श्रृंखला चुने, उसके बाद नंबरिंग किए, दोनों ओर से नंबरिंग करने के बाद वही नंबरिंग सही होता है जिधर से शाखा से जुड़ने वाले कार्बन पे नंबर क्या पड़े, कम पड़े। अगर ज़्यादा है तो उसको जोड़ के देखेंगे, जोड़ जिसका कम पड़े। अब उसके बाद शाखा का नाम करेंगे, तो ये शाखा है, ये शाखा है, ये शाखा है, तीनों शाखा में हम देख क्या रहे हैं कि एक एक कार्बन का है, तो तीनों मिथाइल ग्रुप है, तो मिथाइल ग्रुप है तो उसका नंबर बताएंगे। तो ये कितने पर है, दो पर, ये कितने पर है, दो पर, ये कितने पर है, तीन पर। अब तीन पर, तीनों पर मिथाइल ग्रुप है, तो तीनों, अब ये नहीं लिखेंगे कि दो मिथाइल, दो मिथाइल, तीन मिथाइल, ऐसे नहीं, दो दो तीन, आ तीन मिथाइल है तो ट्राई, ट्राई मिथाइल। उसके बाद हमारे मुख्य श्रृंखला में कितने हैं, छः है, तो क्या लिखेंगे, हेक्स, और सभी सिंगल बॉन्ड से जुटे हैं तो हेक्सेन। तो इसका नाम हो जाएगा two two three tri methyl hexane. उसके बाद इसका नामकरण आप करके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। इसका नंबर हम दे देते हैं एक दो, तीसरा नंबर आप तीसरा नंबर देकर इसका नामकरण हमें बताइएगा, ठीक है। लंबी श्रृंखला चुनिएगा, ब्रांच यहाँ पर जुड़ा है, इसका नंबर दीजिएगा, ब्रांच मिथाइल है, मूल श्रृंखला में चार है, तो तीसरा का हमको आंसर दीजिएगा। उसी तरह से ये चौथा है, तो ये इसमें आप लंबी श्रृंखला चुनेंगे, ब्रांच नहीं आएगा, एक दो तीन चार पाँच कार्बन है तो मुख्य पद क्या आएगा, सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ेंगे, तो इसका हम दे देते हैं नंबर चार, चार नंबर का आप आंसर बताइएगा। उसके बाद ये पाँच नंबर, पाँच नंबर लिख के कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि इसका नाम क्या होगा। तो यहाँ आप देख लीजिएगा कि ये लंबी श्रृंखला, उसके बाद फिर ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड के लिए आयन जोड़ेंगे, चार कार्बन है तो ब्यूट लेंगे, ब्यूट में आयन जोड़ेंगे, लेकिन इसके साथ साथ इस ट्रिपल बॉन्ड का हमें स्थान बताना पड़ेगा। तो कितने नंबर पर है, तो इधर से जाएंगे तो एक दो तीन चार, दो तीन के बीच में तो दो बोलेंगे, इधर से भी जाएंगे तो दो बोलेंगे, तो इसका नाम। फिर ये पांचवा के बाद ये छठवां जो एग्जाम्पल है, इसका भी नाम आप कमेंट बॉक्स में जो है ज़रूर लिखिएगा। यहाँ पर ये क्लोरीन जो है ये उपसर्ग में चला जाएगा, पहले क्लोरो, इसका नंबर बताइएगा वन क्लोरो, फिर उसके बाद यहाँ ओ एच है तो इसके लिए तो यहाँ से पहले श्रृंखला तीन कार्बन है तो प्रोप, सिंगल बॉन्ड है तो एन, और ओ एच के लिए ऑल तो प्रोपेनॉल। यहाँ पर क्या है, क्लोरो है। तो अब इसमें ये देखना है, इधर से नंबरिंग करेंगे क्योंकि ओ एच प्राथमिकता है, तो एक दो तीन, तो टू पर क्लोरो बोलेंगे और एक पर ऑल बोलेंगे। तो इसका नाम हम हिंट दे दे रहे हैं कि होगा टू क्लोरो वन प्रोपेनॉल, ठीक है। और इसको अपने से लिखकर और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो हम लोग अब तक क्या समझे कार्बनिक रसायन में फर्स्ट जो है वीडियो आज हम लोग देखें और समझे कि इसमें जो है कार्बनिक रसायन का जो है हम लोग किस तरह से नामकरण करते हैं, उसके दो सारणी बिल्कुल आप उसको याद कर लीजिएगा कि कार्बन कितना होगा तो मुख्य पद कितना लेंगे, उसके बाद प्रत्यय या उपसर्ग का क्या उपयोग करेंगे। एक चीज़ इस वीडियो को बाइंड अप करने से पहले एक और चीज़ आपको बता देते हैं जो कई समस्या होती है बच्चों की, कि जैसे कहते हैं कि इसमें सर यहाँ कार्बन पर तीन हाइड्रोजन, यहाँ कार्बन पर जो है तीन, यहाँ एक, यहाँ दो, यहाँ तीन, तो ये किस तरह से आया है? तो इसके लिए सिंपल सा है, आप जानते हैं कि कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, तो चार होती है। कितना बॉन्ड बना सकता है? चार बॉन्ड बना सकता है। अब उसके बाद यहाँ कार्बन है, यहाँ पर कितने बॉन्ड बने हैं इसके अगल बगल, तो एक, दो, तीन, तीन बॉन्ड ये बना चुका है। तो अब कितना इसको बच गया है, तो एक बच गया है, तो इसलिए इसके पास कितने हाइड्रोजन जुड़ेंगे, एक हाइड्रोजन। इस कार्बन के अगल बगल कितने बॉन्ड है, तो यह एक बॉन्ड है और यह एक बॉन्ड है, दो बॉन्ड बन चुका है। तो इसके पास अब कितने, चार बनाने हैं, चार में से दो पहले से ही बंधा हुआ है, तो कितने हाइड्रोजन रखेंगे, तो चार में से दो घटा लेंगे, जितना बॉन्ड है उसको घटा लेंगे और उतना ही हाइड्रोजन बैठाएंगे। इस कार्बन के बगल में एक ही बॉन्ड है, तो चार में से एक बॉन्ड घटाएंगे तो कितना हाइड्रोजन होगा, तीन हाइड्रोजन होगा। जैसे यहाँ अगर आप समझते हैं कार्बन, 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 यहाँ पर हम ऐसे कर दिए कार्बन और यहाँ भी एक और इसके साथ जोड़ दिए कार्बन, तो यहाँ कितना हाइड्रोजन होगा, तो एक बॉन्ड इस कार्बन के बगल में एक बॉन्ड है, तो चार में से एक घटा देंगे तो तीन हाइड्रोजन यहाँ बैठाएंगे। यहाँ कितना हाइड्रोजन, तो तीन हाइड्रोजन। यहाँ पर तो चार बॉन्ड है, ऑलरेडी पहले से चार बॉन्ड है, तो यहाँ एक भी हाइड्रोजन नहीं होगा। यहाँ कितना हाइड्रोजन, तो दो बॉन्ड बन चुका है, तो यहाँ पर चार में से दो बॉन्ड हटा देंगे तो दो हाइड्रोजन। यहाँ कार्बन के बगल में एक बॉन्ड है, तो यहाँ कितना हाइड्रोजन, तो तीन हाइड्रोजन यहाँ बैठाएंगे। तो हाइड्रोजन की समस्या जो है, क्योंकि संरचना सूत्र लिखते समय ये दिक्कत होती है, तो उसको हम बताएंगे कि अगर नाम दिया है, पहले नाम सीख लिए, नाम सीखने के बाद हम संरचना सूत्र लिखने के बारे में अगले वीडियो में बताएंगे, जिसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको लिंक दिया गया है अगले वीडियो में। तो यहाँ तक हम लोग ये समझे नामकरण कैसे होता है, इसके बारे में कार्बनिक यौगिकों के अन्य जो क्रियाशील समूह है उसके बारे में, होमोलोगस सीरीज, अगले वीडियो में हम लोग समावयवता पढ़ेंगे और कुछ कार्बनिक यौगिकों के गुण धर्म पढ़ेंगे। तो हमें आशा है कि ये फर्स्ट पार्ट आपको पसंद आया होगा, तो इसे लाइक ज़रूर करें। हमारे अपेक्स study centre के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.